सर्दियों का मौसम अभी ठीक से आया भी नहीं कि हर साल की तरह इस बार भी दिल्ली NCR का एन्वाइन्मेंट लोगों को रुलाने लगा है। देपावली से पहले ही प्रदूशन का लेवल बढ़ता जा रहा है। लोग परिशान हैं। और सांस लेने में अभी से परिशानी महसूस होने लगी है। पार्टे की दिल्ली सरकार ने पहले ही विंटर एक्शन प्लैन तयार कर लिया था। जिसके तहट बताया गया कि होट स्पॉट की ड्रोन के द्वारा निगरानी की जाएगी। प्रदूशन को रोकने के लिए स्पेशल टास्क फोर्स का गठन किया गया है। साथी धूल प्रदूशन पर भी नियंतरन किया जा रहा है। मोबाइल एंटी स्मॉक गन का भी संचालन हो रहा है, साथी वहनों से होने वाले प्रदूशन पर भी नियंत्रन किया जा रहा है पटाखों पर प्रतिबंद लगा है, वर्क फ्रॉम हूम पर फोकस करने के लिए कहा गया है स्वेचिक रूप से निजिमानों पर अंकुष लगाने की भी सरकार कोशिश कर रही है साथी और इवन भी लगाया जा सकता है, इसके अलावा कृतिम वर्षा कराने के भी उपाय अपनाए जा सकते है पिछले कुछ सालों में प्रदूशन से इन कामों पर भी रोक लगी हुई है जैसे भट्यां जलाने पर पाबंदी लगाई गई है, हास सेखने के लिए हीटर पर भी पाबंदी लगी है अलाव जलाने पर भी रोक है, निर्मानकारे रोक दिये गए है, जादतर जगों पर सर्दियों में निर्मानकारे पर भी रोक लगा दी जाती है इसके अलावा, Grab 2, Red Line On, Engine Off जैसे अभियान लॉंच किये गए हैं, साथी जरूरत पढ़ने पर और इवन फॉर्मूला भी लगाया जा सकता है इतना ही नहीं, एक जनवरी 2025 तक पटाके जलाने उनकी बिक्री और भंडारन को भी बैन कर दिया है, आने वाले दिनों में इसे और कम करने का प्रयास किया जा रहा है लगातार बढ़ते प्रदूशन से, बुज़ुर्ग, नवजात बच्चे और गरवती महिलाओं को ज़्यादा खत्रा रहता है ऐसे में प्रदूशन का इस्तर बढ़ने पर गरवती महिलाओं को घर के अंदर ही रहना चाहिए और बाहर जाने से बचना चाहिए अगर बाहर जाना जरूरी हो तो उन्हें N95 मास्क पहनना चाहिए घर के अंदर रहने के दौरान एर प्यूरिफायर का इस्तमाल करना बहुत जरूरी है अगर ये उपलब्ध नहीं है तो कुछ प्राकरतिक एर प्यूरिफायर जैसे मनी प्लैंट, स्पाइडर प्लैंट और स्नेक प्लैंट को घर में लगाना चाहिए मौसम बदलने और बढ़ते पॉल्यूशन से सर्दिक हांसी की समस्या भी बढ़ सकती है ऐसे में हाइजीन का पूरा ध्यान रखें, साबुन और पानी से हाथों को बार-बार धोई या फिर एलकोहल बेस्ट हैंट सेनिटाइजर का इस्तमाल करें सर्दिके वाइरस आपके हातों से आपकी आँखो, नाक और मुह तक पहल सकते हैं तो चेहरे को छूने से बचे जब आप छीकें या खासें तो टिशू पेपर का इस्तमाल करें और इसे डस्विड में फेक दें यदि बिमार हो जाएं तो घर पर रहें घर से बाहर निकलते समय दूसरे लोगों से उचित दूरी बनाए रखें तो आप भी इन सब बातों का ध्यान रखें समाज और पर्यावरण की प्रती, जिम्यदारी को समझें और एक स्वच्छ वस्वस्त समाज बनाने में भागिदार बने